Hello friends, welcome to the Exam Hacker YouTube channel. दोस्तों, Geography answer writing का आज हम लोग का तैंतीसवां दिन है। तो आज हम लोग देख लेते हैं किस क्वेश्चन पे आपको आंसर राइटिंग करना है। तो आज का भी दो जो प्रश्न है दोस्तों UPSC द्वारा 2017 में पूछा गया था। यहाँ पे पूछा है examine the cause and consequence of forced migration of population in the present context. वर्तमान संदर्भ में बलपूर्वक जनसंख्या प्रवास के कारणों एवं परिणामों की परीक्षण कीजिए। तो यहाँ पे फोर्स्ड माइग्रेशन की बात कर रहा है, तो अगेन यहाँ पे पुश और पुल थ्योरी को आप रिमेंबर कर सकते हो। और इसके अलावा आप यहाँ पे जो आप अपना सिचुएशन दोगे वो यहाँ पे आ, इंडिया की स्पेसिफिक दे सकते हैं कि इंडिया में जैसे बिहार से फोर्स माइग्रेशन होती है वो पहले बहुत ज़्यादा हो रही थी, और कंट्रीज टू कंट्रीज भी बोल सकते हो, जैसे सीरिया से, आ, इराक से, ठीक है, तो यहाँ से फोर्स माइग्रेशन हो रही है, म्यांमार से फोर्स माइग्रेशन हो रही है। तो इनके रीज़न क्या है? इनके रीज़न आप देख सकते हो वहाँ पे कि पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी, या बोल सकते हो कि आ, वहाँ पे जो वायलेंस हो रही है, सोशल टेंशन हो रही है, तो उसके चलते जो पड़ोसी देश हैं उसके आ, जो रिसोर्सेस है वहाँ पे ज़्यादा इफ़ेक्ट होता है और उसकी जो पॉलिटिकल सिस्टम होती है वहाँ पे भी प्रॉब्लम होती है। तो इन सबको कॉज एंड कंसिक्वेंस को आपको एग्जामिन करना है प्रेजेंट कंटेक्स्ट में। तो अफ्रीकन से जो हमारी माइग्रेशन हो रही है और सीरिया लेबनान से माइग्रेशन हो रही है, ठीक है, इसके अलावा म्यांमार से माइग्रेशन हो रही है, तो सराउंडिंग रीजन में क्या क्या इफेक्ट हो रहे हैं, इन सबको आप ईजिली इसको एक्सप्लेन कर सकते हो। तो इस क्वेश्चन के दोस्तों आप अटेम्प्ट जरूर कीजिए। अटेम्प्ट करने के लिए आपको कमेंट सेक्शन में लिंक प्रोवाइड कर दिया जाएगा, उस लिंक पे आपको क्लिक करना है। जो भी पेज ओपन होगा उस पेज पे आपको कमेंट सेक्शन में अपने आंसर को अपलोड करना है। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, थैंक यू फॉर वॉचिंग। मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.